बिस्मिल्लारमर रहीम, असलाम अलेकम, वेल्कम टो मैं चैनल, वीडियो मास्टर स्टार उमीद है कि आप लोग सब ठीक ठाक होंगे, हैरियत से होंगे आज मैं आप लोग को एक रेसिपी दिखाता हूँ मैंने का कि आप से आज रेसिपी शेयर किया जाए काफी दिर होगी है उस दिल हमने डोनट्स किये थे लास्ट टाइम तो आज आपके साथ आलू कीमे की रेसिपी शेयर करते हैं मेरे साथ रही हैगा, मैं आपको दिखाता हूँ, चलें यह देखें, यह कीमा है, तक्रीबबन हाफ केजी ठीक है, इसको अभी हमने प्रेशर कुकर में रखा है और साथ में हमने इसके प्यास लिए है, कितने प्यास है, दो प्यास, मीडियम साइज करी और पांच छे हरी मिर्चे हैं, ग्लेसेन के तक्रीबबन साथ आठ जवे हैं और अद्रग पोडर है, आप इसमें पीसी उई अद्रग भी डाल सकते हैं, ठीक है यह सारी चीज़ें आपने जो है, इस कीमे में आपने डाल देनी है, ठीक है और यह दो अद्रग जो हैं, यह टोमाटर है, यह भी आपने अंदर डाल देनी हैं, कटे होई टोमाटर अब इसमें नमक डालना है, आपने टेस्ट के मताबिक लाल मिर्श का पॉडर, यह भी आपनी मर्दी से अगर तेज खानी है, तेज खा लें, हम जो है, इसमें वन टीस्पून डालेंगे और अब इसमें डालनी है, हल्दी पॉडर यह भी आपको तक्रीबन वन टीस्पून आपने डालनी है, हल्दी इसमें पीसा धनिया मसाला यह डालना है मन्टी स्पूल इसमें आपने पानी फिर एड़ कर देना है तकरीबन एक ग्लास पानी ठीक है हमने जो है चुला इसको अन कर लिया और तकरीबन इसको तकरीबन आपने दस मिनट जब इसका वेड़ हिलना स्टार्ट होगा तब सी अपने टाइम नोट करना है आपने इसको दस मिनट के लिए इसको वेड़ देना है ठीक है लेजी दस मिनट हो चुकिया है दस मिनट के बाद हमने खुला है और इसका ठकन खोल के टाइम आ गया था इसको फिर हमने इसको चूले पर रखा है और आप इसके अंदर गी ढालके हम इसकी भुनाई करेंगे अच्छी तरह कीमा जो है यह भुन चुक है यह देखने आप इसको अच्छी तरह भुनाई और आप हम इसमें कटे होवे तीन अदर दर्म्याने साइज के आलों हैं यह देखें इस तरह से आपने काटने हैं इस साइज में और इसको कीमे में डाल देना है इसको आपने अच्छी तरह भुनना है आलो को कीमे के साथ यह देखें जी आलो को भुन चुकी हैं कीमे के साथ आपने तक्रीबन हम ने इसको दस मिंट भुना आपी डस मिंट भुनी है गार इसको भूनना लाजमी हैं जब कीमा भुन जाये तो आलो को भी थोड़ा सा भूनना में कीमे में लाजमी है इसके साथ इसका टेस्ट ड्वैर्फ होता है अब हम इस पे आलों को बिलाने के लिए थोड़ा सा पानी डालेंगे बलकि हमें एक कप भी डाला पानी इसे ज्यादा तो नहीं डाला पनी है हाँ जी एक कप डालके और हल्की आंच पे इसको दम पे रख देन हालता सा है पितनों हल्की सी आंच करके इसको कि कि किनी दिर के लिए दम देना है जब तक आलो गार जाए बांच मिंट की और इसका और जाया है कितना प्यारा कलर लग रहा है इसका हमने चुला बंद कर दिया और इसका बेट हटा दिया अब इसमें से स्ट्रीम नहीं कर रही है तक्रीबन 5-6 मिनिट के बाद हम लोग चत्र करने लगे हैं साथ में गरम-गरम फुलके त्यार हो रहे हैं कि यह देखें जी आलू जो है यह तक्रीबन गल चुके हैं थोड़ा संदर पानी था और इनको हम अब हल्का सा भून लेंगे आप लोग भी यह घट पर लाजमी ट्राइ किजिएगा और यही मसाले डालने हैं कोई इसके अंदर मोटी इलाइची या चोटी इलाइची या गरम मसाले वगरा डालने की जरूरत नहीं है इस तरह बनाएंगे तो आपको उस्यादा मज़ाएगा हा मसुमा क्या बात है बिटर वोट ऐसे भी बना रहे हैं जमान के तरह यह क्यों यह क्या है जमान क्यों अल्मारी में खुसी होगे हो निकलो बैर पागल गर्मी इतनी सकत है निकलो फिर कोई है अच्छा अच्छा आज़ो बिटर पाइड़ासे नहीं करते कभी भी नहीं इस नहीं चाहिए जो बचे देख रहे हैं वह भी यह घर में आप लोग ट्राइना किजिए यह बहुत हथरना काम होता है अल्मारी में यह किसी जगह में घुच जाएं तो उदाना हास्ता लॉग भी हो जाती है चलो आजो शाविच पर आज़ो वीवर्ज अब मैं अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं इसने तो बाज नहीं आ ना यह जी कीमा भुनके और निकलके और यह डोंगे में आ चुक्या इसके ओपर यह धनिया जो हमने काटा था हरा बारा यह गानिश किया है और इसकी शकल मुझे कितने प्यारी बैंदे हैं मज़े मज़े का आलू की माप के समने त्यार है यह देखे जी अब हम खाने लगे हैं बिसमिल्ला करने लगे हैं और साथ साथ मेरा इदर व्लॉग चल रहा है बच्चे व्लॉग देख देख दे हैं जो उस दिन बारिश वाला था मुझे धेड़ सारी दौा में याद रखिएगा आपका बहुत शुक्रिया आपका बहुत शुक्रिया आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं लाइक कर रहे हैं अलाहफेज कर रहे हैं कर रहे हैं